इस वक्त मौजूद हैं हम कांग्रेस के पार्टी कार्यालय में, यानी कि सदाकत आश्रम। आपको बता दें कि जिस तरीके से rjd और कांग्रेस के बीच तीखी तल्खियां बढ़ी है और अब bihar प्रभारी भक्त चरण दास पहुंचे हैं और उसके बाद आज तमाम नेताओं के साथ जो है bihar के जो तमाम नेता हैं उनके साथ बैठक चल रही है। तस्वीरें देखिए किस तरीके से तमाम rjd जो bihar, bihar कांग्रेस के नेता हैं, अजीत शर्मा हों, मदन मोहन झा हों, समीर सिंह या विधायक हों, तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं और आज चर्चा होने वाली है कि जिस तरीके स्टार प्रचारकों का लिस्ट आने वाला है। पहला बात। दूसरी बात, दो सीटों पर rjd भी उम्मीदवार उतारी है और दोनों सीटों पर कांग्रेस भी उम्मीदवार उतारा है। भक्त चरण दास का बयान भी आपने सुना होगा कि किस तरीके से भक्त चरण दास का कहना है कि हम लोग चुनाव लड़ेंगे और जहां तक के सवाल ये है कि जिस तरीके से rjd या आप लोग ये सोच भी नहीं सकते हैं कि कौन-कौन हमारे स्टार प्रचारक के रूप में यहाँ आएंगे, लेकिन जिस तरीके से rjd और कांग्रेस का जो दावा है, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा था कि अगर वो लोग प्रत्याशी उतारते हैं तो फ्रेंडली फाइट होगा, दोस्ताना मुकाबला होगा, लेकिन भक्त चरण दास का स्पष्ट रूप से कहना है कि हम यहाँ कोई दोस्ताना मुकाबला करने नहीं आए हैं। rjd ने हमारे उन्नीस विधायकों का ख्याल नहीं रखा है। अगर सरकार बनाने, बनाने की ज़रूरत पड़ेगी तो वो उसी उन्नीस विधायक को लेकर सरकार बनाएंगे, लेकिन जब सीट देने की बात आई है तो यहाँ जो है rjd ने उन्नीस विधायकों का मान सम्मान नहीं रखा और कुशेश्वर स्थान का सीट नहीं दिया। आज हम लोग इस पर चर्चा करेंगे कि चुनाव में किस तरीके से आगे की रणनीति तैयार होनी चाहिए, किस प्रकार चुनाव लड़ा जाएगा। भक्त चरण दास का ये बयान सारा आप जो आप पहले भी सुने हैं और हम फिर हम सुनवाएंगे कि किस तरीके से उन्होंने कहा है कि उन्नीस विधायकों का उन्होंने ख्याल नहीं रखा है। और आज जब बैठक हो रहा है तो इस बैठक में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा, विधायक दल के नेता अजीत शर्मा, कांग्रेस की जो विधायिका हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं, प्रवक्ता मौजूद हैं, तमाम लोग आज जो है कांग्रेस के सदाकत आश्रम में मौजूद हैं। और तस्वीरों में देखिए कि किस तरीके से भक्त चरण दास और उनके तमाम जो कांग्रेस के जो नेता हैं वो नज़र आ रहे होंगे साफ तौर पर यहाँ। और भक्त चरण दास ने जो बयान दिए हैं उस बयान को हम आपको सुनवाते हैं कि किस तरीके से उन्होंने rjd पर निशाना साधा और कहा कि उन्नीस विधायकों का ख्याल नहीं रखा गया। सुनिए उनके बयान को।
पहला स्टैंड लेके अनाउंस तो कर दिया, हो सकता है राजनीति में ऐसा हो सकता है, लेकिन स्टैंड लेने का समय है। अगर विचारधारा पे आप टिके हो तो खड़े रहो विचारधारा पे। अगर आप अपनी वचन जो महागठबंधन का निष्ठा से आप bihar को काम करना चाहते हो, bihar में कांग्रेस बनाना चाहते हो, ठीक है। कहीं से अगर गलती हो गया है, उन्नीस विधायक को आपने नेगलेक्ट कर दिया है तो ठीक है, उन्नीस विधायक को आप सम्मान करो। उन्नीस विधायक का वोट कोई मामूली वोट नहीं होता है। आपके सरकार बनाने में उन्नीस विधायक का वोट जरूरत है। आपकी जरूरत नहीं है तो दूसरी बात है।